Hello friends, welcome to my channel nursing current and practical. So आज हम Image बेस्ड uh, कुछ क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। Image बेस्ड क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। एम्स में NORCET और dsssb और पीजीआई वाले एग्ज़ाम में चार से पाँच क्वेश्चन ज़रूर आते हैं। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले please like and subscribe my channel, क्योंकि इससे मेरे को मोटिवेशन मिलता है and I can search important material और उसके ऊपर मैं आपके नेक्स्ट वीडियो बना सकती हूँ। So please like and subscribe for next video. So हमारा फर्स्ट Image है Ambu bag. This is Ambu bag. ये अडल्ट में भी होता है और पीच साइज़ में भी होता है। पीच साइज़ इसमें छोटा हो जाता है। एम्बो बैग आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन में हेल्प यूज़ होता है। This image is ABG sampling. ABG क्या होता है? आर्टीरियल ब्लड गैस। ये आर्टरी से ब्लड निकालते हैं और उसको सैम्पलिंग के लिए भेजते हैं। इसमें ब्लड में और डिफरेंट जैसे सी ओ टू कितना, O two, partial pressure of C O two and O two check करने के लिए कोई भी इमरजेंसी कंडीशन में इसको यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादातर आईसीयू में इसका सैंपल निकालते हैं। This is number third is anaesthesia machine, और इसको एनेस्थीसिया वर्क स्टेशन भी बोल देते हैं। ये ओटी में रहता है। इसमें uh, ये एनेस्थीसिया, जनरल एनेस्थीसिया देने में हेल्प मतलब काम आता है। इसमें इसके अलग अलग पार्ट्स होते हैं, फ्लो मीटर, वेंटिलेटर अटैच करते हैं, then vasopressor and A P L ball. इसके ऊपर मैं कोई नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी। And this image is appendectomy. इस Image में क्या कर रहे हैं, अपेंडिक्स को रिमूव कर रहे हैं। This is the procedure of appendectomy. ये ड्यूरिंग सर्जरी लिया गया है। जो अपेंडिक्स होती है इसको ऐसे टाई करके इसको रिमूव कर देते हैं और सूचर कर देते हैं। So this is the procedure of appendectomy, removal of appendix. ये बेन सर्किट है, इसको ये एनेस्थीसिया वर्क स्टेशन में अटैच होता है। जो इसमें दो ट्यूबिंग्स होती हैं, अंदर वाली ट्यूब है वो जो एनेस्थेटिक गैस पेशेंट को डिलीवर करती है, और जो आउटर ट्यूब है वो एक्सेल सी ओ टू, पेशेंट का जो एक्सेल सी ओ टू है उसको क्लियर करती है। तो ये anaesthesia work station anaesthesia machine में अटैच होता है।
एयर हगर, इससे को it's measure core body temperature monitoring system. इस ये हाइपरथर्मिया और हाइपोथर्मिया कंडीशन में यूज़ होता है। इससे बॉडी टेम्परेचर मेज़र करते हैं। अगर हाइपरथर्मिक कंडीशन या हाइपोथर्मिक कंडीशन है तो इसके थ्रू मेज़र करते हैं। बेयर हगर, ये भी ज़्यादातर जो इमरजेंसी कंडीशंस होती है उसमें यूज़ होता है। This is bougie. This is a procedure when use in difficult intubation. अगर नॉर्मली इंट्यूबेशन करने में डिफ़िकल्टी आ रही है, नहीं हो पा रहा है, तो ये एक, ये एक पार्ट है जिसके थ्रू लैरिंग्स को अच्छे से विजुअलाइज कर सकते हैं और थोड़ा इजी हो जाता है इससे इंट्यूबेट करना। So this is the procedure of bougie used in difficult intubation. This is breath analyser. ये तो ज़्यादातर हम टीवी में भी देख लेते हैं। इससे ब्रेथ एनालाइज करते हैं। ज़्यादातर ये ट्रैफिक पुलिस वगैरह के पास होता है। एंड ये हेलिटोसिस और ब्रीदिंग डायबिटिक पेशेंट में कीटोन्स वगैरह देखने के लिए यूज़ होता है ब्रेथ एनालाइज़र। नेक्स्ट है ब्रोंकोस्कोप। ब्रोंकोस्कोप ब्रोंकोस्कोपी में यूज़ होता है ब्रोंकस को विजुअलाइज करने के लिए। So this is the image of bronchoscope. ये काफ़ी स्कोप से कंफ्यूजिंग हो सकता है, तो इसको थोड़ा अलग से अगर और दूसरी image से हम कंपेयर करके देखेंगे तो याद रहेगा। This is bronchoscope. Next image है हमारी Broselow tape to measure child height. इससे बच्चे की हाइट मेज़र करते हैं। तो वैसे इसको नॉर्मली टेप बोल देते हैं, लेकिन इसका अलग से नाम होता है Broselow tape to measure the child height. Bulb syringe, it is use to remove mucus from baby nose और माउथ। जब सक्शन अवेलेबल नहीं होता है तो इस सिरिंज से बेबी को आ, मतलब म्यूकस रिमूव करने के लिए, फ्री एयरवे फ्री करने के लिए इसका यूज़ होता है। This is bulb syringe. Next है Cardiac monitor. Cardiac monitor है, इसमें BP, pulse, SpO2 and respiration एक ही स्क्रीन पे चेक कर सकते हैं। ये भी जो high dependency unit ICU, OT में होता है, कई बार बेड साइड मतलब नॉर्मल वार्ड्स में भी लगा रहता है। So this is cardiac monitor. Next है catheter mount. Catheter mount connect patient ET to breathing circuit. ET means endotracheal tube. तो ये जब वेंटिलेटर पे होता है पेशेंट तब इसका यूज़ होता है कैथेटर माउंट। इसमें एक तरफ ईटी ट्यूब होती है, एक तरफ ये ब्रीदिंग सर्किट से अटैच होता है और इसके थ्रू ऑक्सीजन फ्लो होता है। Catheter mount. This is the image of central line. Central line ये राइट जुगुलर वेन में डला हुआ है। इसमें अलग-अलग एयरवेज होते हैं। So this is the image of central line. Exam में ऐसा image दे देते हैं और पूछ लेते हैं कि आप what you are seeing in this image. So this is central line image. This is the image of colonoscope. Colonoscope कब यूज़ होता है? It's a procedure to visualize colons, colonoscopy जिसको बोलते हैं। सो दिस इज़ कोलोनोस्कोप। इसमें आगे बल्ब होता है और ये लुब्रिकेंट आप अटैच करके ही कोलोन में पास होता है। So this is colonoscope. Next image है CPAP mode portable ventilator. CPAP बोलते हैं इसको। ये जब पेशेंट स्पॉन्टेनियस ब्रीदिंग पे रहता है, मतलब ब्रीथ नहीं कर पाता, तो फर्स्ट स्टेप वेंटिलेटर से पहले फर्स्ट स्टेप सी पैप यूज़ होता है। So this is the CPAP ventilator. Next image है हमारी क्यूलिन साइन और ग्रे टर्नर साइन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत एग्ज़ाम में आता है। क्यूलिन वैसे भी ये थ्योरिकल में भी आ जाता है, क्यूलिन साइन और ग्रे टर्नर साइन कब होता है। Seen in pancreatitis, pan inflammation of pancreas. So इसमें around the navel area and Grey Turner sides में ऐसा image बन जाता है। So this is the Cullen sign and Grey Turner sign. So इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम बाकी Image क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। So please friend, please subscribe my channel, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले बाकी दूसरी वीडियोस बनाने के लिए। And like and subscribe, share कर लीजिए और stay confident, better for the next time. Thank you.